Hindi Sahitya one liner questions quick revision with Aarti Sharma. दोस्तों, मेरा चैनल पसंद आए तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। दोस्तों, हमारा आज का विषय है Hindi sahitya का काल विभाजन एवं नामकरण। तो आइए दोस्तों, हम शुरू करते हैं। हमारा पहला प्रश्न है, Hindi sahitya के इतिहास ग्रंथों में काल विभाजन के लिए कितनी पद्धतियों का सहारा लिया गया है? तो दोस्तों, इसका सही उत्तर है चार पद्धतियों का। प्रश्न दो, काल विभाजन के लिए अपनाई गई चार पद्धतियां कौन सी हैं? तो दोस्तों, प्रथम, द्वितीय, तृतीय और चतुर चतुर्थ पद्धति। तो ये चार पद्धतियां हैं जो काल विभाजन के लिए अपनाई गई हैं। प्रश्न तीन, प्रथम पद्धति में साहित्य के इतिहास का विभाजन कितने कालखंडों में किया गया है? तो दोस्तों, इसका उत्तर है चार युगों में या चार कालखंडों में। प्रश्न चार, पद, प्रथम पद्धति के अनुसार साहित्य इतिहास विभाजन के चार कालखंड कौन से हैं? तो दोस्तों, इसका उत्तर है Aadikaal, Bhaktikaal, Reetikaal और आधुनिक काल। प्रश्न पाँच, साहित्य इतिहास विभाजन की प्रथम पद्धति किनके इतिहासों में अपनाई गई है? तो दोस्तों, उत्तर है आचार्य रामचंद्र शुक्ल और नागरी प्रचारिणी सभा के इतिहासों में। प्रश्न छः, द्वितीय पद्धति में साहित्य के इतिहास का विभाजन कितने कालखंडों में किया गया है? तो दोस्तों, तीन कालखंडों में किया गया है। प्रश्न सात, द्वितीय पद्धति के अनुसार साहित्य इतिहास विभाजन के तीन कालखंडों तीन कालखंड कौन से हैं? तो दोस्तों, Aadikaal, मध्यकाल और आधुनिक काल। प्रश्न आठ, साहित्य इतिहास विभाजन की द्वितीय पद्धति किनके इतिहासों में अपनाई गई है? तो दोस्तों, इसका उत्तर है डॉक्टर गणपति चंद चंद्र गुप्त। दोस्तों, यहाँ मिस, मिस्टेक है, गणपति चंद्र गुप्त और भारतीय हिंदी परिषद के इतिहास में। प्रश्न नौ, तृतीय पद्धति में साहित्य का विभाजन किसके अनुसार किया गया है? तो दोस्तों, इसका उत्तर है विधा क्रम के अनुसार। प्रश्न दस, विधा क्रम के अनुसार साहित्य के विभाजन में किसका ध्यान रखा जाता है? तो दोस्तों, इसका उत्तर है कविता तथा गद्य साहित्य की विविध विधाओं के इतिहास का ध्यान रखा जाता है। प्रश्न दस मैं फिर से दोहरा रही हूँ दोस्तों, विधा क्रम के अनुसार साहित्य के विभाजन में किसका ध्यान रखा जाता है? तो दोस्तों, इसका सही उत्तर है कविता तथा गद्य साहित्य की विविध विधाओं के इतिहास के वर्गीकृत विवेचन का ध्यान रखा जाता है।
प्रश्न ग्यारह, चतुर्थ पद्धति में साहित्य का विभाजन किसके अनुसार किया गया है? तो दोस्तों इसका उत्तर है ऋजु पद्धति के अनुसार, ऋजु पद्धति के अनुसार। प्रश्न बारह, ऋजु पद्धति में किस किस तरह के काल विभाजन को यथार्थ माना जाता है? तो दोस्तों यहाँ पे ये एक शब्द दो बार रिपीट हो गया है, किस किस तरह के, तो यहाँ पे सिर्फ एक आएगा, ठीक है, किस तरह के। तो इसको मैं फिर से रिपीट कर रही हूँ। प्रश्न बारह, ऋजु पद्धति में किस तरह के काल विभाजन को यथार्थ माना जाता है? तो दोस्तों इसका उत्तर है शुद्ध कालक्रम के अनुसार वस्तुगत विभाजन को। प्रश्न तेरह, डॉक्टर जॉर्ज ग्रियर्सन ने the modern vernacular literature of Hindustan के किस अध्याय में काल विभाजन के स्पष्ट निर्देश दिए हैं? तो दोस्तों इसका उत्तर है बारहवें अध्याय में। प्रश्न चौदह, शुक्ल जी ने कालों का नामकरण किस आधार पर किया है? तो दोस्तों इसका उत्तर है प्रवृत्ति की प्रधानता के आधार पर। प्रश्न पंद्रह, आचार्य शुक्ल द्वारा प्रणीत साहित्य में सबसे अधिक विवादास्पद काल कौन सा रहा है? तो दोस्तों Aadikaal. Aadikaal साहित्य में सबसे विवादास्पद काल रहा है, ठीक है। प्रश्न सोलह, डॉक्टर जॉर्ज ग्रियर्सन ने Aadikaal का क्या नामकरण किया? उत्तर चारण काल। तो जॉर्ज ग्रियर्सन ने Aadikaal को जो नाम दिया दोस्तों, चारण काल नाम दिया, और इन्होंने Aadikaal की सीमा रख, समय सीमा रखी है सात सौ ईस्वी से चौदह सौ ईस्वी। दोस्तों यहाँ पे मिस्टेक है, तो यहाँ पे सत्रह सौ नहीं होगा, यहाँ पे सात सौ होगा। तो दोस्तों ये मिस्टेक हो गई है, तो आप इसको सुधार लें। हम फिर से रिपीट कर देते हैं। डॉक्टर जॉर्ज ग्रियर्सन ने Aadikaal का Aadikaal का नामकरण किया, इन्होंने नाम दिया चारण काल, और इनका इन्होंने Aadikaal का समय माना है चार सत्रह सौ ईस्वी से चौदह सौ ईस्वी तक। दोस्तों प्रश्न सत्रह, मिश्र बंधुओं ने Aadikaal का क्या नामकरण किया? तो दोस्तों प्रारंभिक काल। मिश्र बंधुओं ने Aadikaal को प्रारंभिक काल नाम दिया है, और इन्होंने जो अपनी समय सीमा रखी है वो सात सौ विक्रम संवत से चौदह सौ चवालीस विक्रम संवत तक मानी है।
प्रश्न अठारह, आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी ने Aadikaal का क्या नामकरण किया है? तो दोस्तों वीर गाथा काल। तो आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी ने Aadikaal को वीर गाथा काल, वीर गाथा काल कहा है। इन्होंने इसकी समय सीमा रखी है एक हजार पचास से तेरह सौ पिचहत्तर तक। प्रश्न उन्नीस, प्रश्न उन्नीस है दोस्तों, डॉक्टर रामकुमार वर्मा ने Aadikaal का क्या नामकरण किया? तो दोस्तों इन्होंने Aadikaal को संधिचारण काल कहा और इसकी समय सीमा इन्होंने सात सौ पचास विक्रम संवत से तेरह सौ पिचहत्तर तक मानी है। प्रश्न बीस, हिंदी साहित्य के प्रथम काल को Aadikaal यानी कि आदि हिंदी साहित्य के प्रथम काल को Aadikaal नाम किसने दिया? तो दोस्तों इसका उत्तर है डॉक्टर हजारी प्रसाद द्विवेदी ने। और इन्हीं के दिए हुए नाम पर यानी कि Aadikaal पर ही क्या हुआ कि काल विभाजन को लेकर जो सबसे ज़्यादा बहस हुई है वो Aadikaal नाम पर ही हुई है। और इन्होंने Aadikaal का समय कब से कब तक माना है? एक हज़ार से तेरह सौ सत्रह ईस्वी तक। प्रश्न इक्कीस, राहुल सांकृत्यायन ने Aadikaal का क्या नामकरण किया? तो दोस्तों सिद्ध सामंत काल, इसका उत्तर है सिद्ध सामंत काल। प्रश्न बाईस, विश्वनाथ प्रसाद मिश्र ने Aadikaal का क्या नामकरण किया? तो दोस्तों इन्होंने Aadikaal को वीर काल कहा है। फिर से रिपीट कर रही हूँ, विश्व, विश्वनाथ प्रसाद मिश्र ने Aadikaal को वीर काल कहा। प्रश्न तेईस, रमा डॉक्टर रमाशंकर शुक्ल रसाल ने Aadikaal का क्या नामकरण किया? तो दोस्तों इसका सही उत्तर है जयकाल। प्रश्न चौबीस, डॉक्टर मोहन अवस्थी ने Aadikaal का क्या नामकरण किया? तो दोस्तों उन्होंने आधार काल नाम दिया। किसने? डॉक्टर मोहन अवस्थी ने। प्रश्न पच्चीस, धीरेन्द्र वर्मा ने Aadikaal का क्या नामकरण किया? तो दोस्तों इन्होंने Aadikaal को अपभ्रंश काल कहा। प्रश्न छब्बीस, चंद्र शर, चंद्रधर शर्मा गुलेरी जी ने Aadikaal का क्या नामकरण किया? तो दोस्तों इन्होंने Aadikaal को अपभ्रंश काल कहा। प्रश्न सत्ताईस, महावीर प्रसाद द्विवेदी ने Aadikaal का क्या नामकरण किया? तो दोस्तों इन्होंने Aadikaal को बीज वपन काल कहा है। प्रश्न अट्ठाईस, गणपति चंद्रगुप्त ने Aadikaal का क्या नामकरण किया? तो दोस्तों इन्होंने Aadikaal को प्रारंभिक काल कहा है। प्रश्न उनतीस, डॉक्टर वासुदेव सिंह ने Aadikaal का क्या नामकरण किया? तो दोस्तों डॉक्टर वासुदेव सिंह ने Aadikaal को उद्भव काल कहा।
प्रश्न तीस, आचार्य रामचंद्र शुक्ल द्वारा हिंदी साहित्य के इतिहास का काल विभाजन काल क्रमानुसार कैसे किया गया है? तो दोस्तों, आचार्य रामचंद्र शुक्ल के अनुसार हिंदी साहित्य के काल विभाजन कुछ इस तरह से हैं, जैसे पहला Aadikaal, जिसे उन्होंने वीरगाथा काल कहा है और जिसकी समय सीमा इन्होंने विक्रम संवत यानी एक हज़ार पचास से तेरह सौ पिचहत्तर तक मानी है। वहीं हम बात करेंगे दूसरे दूसरे की काल की, यानी कि इन्होंने Aadikaal के बाद पूर्व मध्यकाल यानी कि भक्ति काल, ठीक है, पूर्व मध्यकाल जिसको भक्ति काल भी कहा, इसकी समय सीमा मानी है विक्रम संवत से तेरह सौ पिचहत्तर से सत्रह सौ तक। इसके बाद आता है उत्तर काल, जिसे इन्होंने Reetikaal भी कहा। तो विक्रम संवत सत्रह सौ से उन्नीस सौ तक इसकी समय सीमा आचार्य शुक्ल जी ने मानी है। प्रश्न फिर आता है उत्तर काल के बाद Aadhunik kaal, जिसे रामचंद्र शुक्ल ने गद्य काल कहा है। दोस्तों, मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, अक्सर पूछा जाता है और सभी स्टूडेंट्स इसमें कंफ्यूज होते हैं, तो आप यहाँ पर ध्यान रखेंगे कि Aadhunik kaal को रामचंद्र शुक्ल ने क्या कहा है, गद्य काल कहा है। ठीक है, तो आप ये ध्यान रखेंगे और इसकी समय सीमा इन्होंने उन्नीस सौ से अब तक मानी है। तो दोस्तों, हमने इस तरह से देखा कि आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने अपने हिंदी साहित्य के इतिहास का काल विभाजन बहुत ही सुव्यवस्थित ढंग से किया है। इसके बाद हम आते हैं प्रश्न इकतीस, आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने हिंदी साहित्य के पूर्व मध्यकाल को क्या कहा? तो दोस्तों, भक्ति काल। आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने हिंदी साहित्य के पूर्व मध्यकाल को भक्ति काल कहा। प्रश्न बत्तीस, फिर से रिपीट कर रही हूँ दोस्तों, प्रश्न बत्तीस, आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने हिंदी साहित्य के उत्तर काल को क्या कहा है? तो अभी हमने पढ़ा था आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने उत्तर काल को रीति काल कहा है। प्रश्न तैंतीस, प्रवृत्ति के आधार पर किस काल का नामकरण किया गया है? दोस्तों, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ध्यान रखिए, यहाँ पे प्रवृत्ति यानी विशेषताओं की बात हो रही है, तो विशेषता के आधार पर यानी प्रवृत्ति के आधार पर किस काल का नामकरण किया गया है? तो दोस्तों, रीति काल का।
प्रश्न चौंतीस, जॉर्ज ग्रियर्सन ने Reetikaal को क्या कहा है? तो दोस्तों इसका उत्तर है रीति काव्य। अभी हमने देखो पढ़ा था Aadikaal के संदर्भ में कुछ बातें कही थी और Aadikaal के जो अलग-अलग विद्वानों विद्वानों ने अलग-अलग नाम बताए हैं उस पर चर्चा की थी। अब Aadikaal के बाद अगर हम देखेंगे तो काल विभाजन में जो इम्पोर्टेंट आता है वो आता है Reetikaal. तो अब हम Reetikaal के विषय में चर्चा करेंगे और देखेंगे कि Reetikaal को किस किस विद्वान ने क्या किस किस नाम से पुकारा है। ठीक है, तो यहाँ पे हम फिर से रिपीट कर रहे हैं प्रश्न चौंतीस, जॉर्ज ग्रियर्सन ने Reetikaal को क्या कहा? तो दोस्तों रीति काव्य। प्रश्न पैंतीस, मिश्र बंधुओं ने Reetikaal को क्या कहा? तो दोस्तों अलंकृत काल। प्रश्न छत्तीस, विश्वनाथ प्रसाद मिश्र ने Reetikaal को क्या कहा? तो दोस्तों श्रृंगार काल कहा। विश्वनाथ प्रसाद मिश्र ने Reetikaal को श्रृंगार काल कहा। दोस्तों बहुत ही इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखिए, अक्सर एग्जाम में ये पूछा जाता है, तो आप ध्यान रखेंगे। जब भी विश्वनाथ प्रसाद मिश्र की बात होगी तो आपको याद रखना है कि श्रृंगार काल। ठीक है, तो श्रृंगार काल के बारे में आप याद रखेंगे। इसके बाद दोस्तों हमारा अगला प्रश्न है प्रश्न सैंतीस, डॉक्टर रमाशंकर रसाल ने रीति काल को क्या कहा? तो दोस्तों कलाकाल। रमाशंकर रसाल ने रीति काल को कलाकाल कहा। प्रश्न अड़तीस, त्रिलोचन ने रीति काल को क्या कहा? तो दोस्तों अंधकार काल। प्रश्न उनतालीस, आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी ने आधुनिक काल का क्या नाम रखा है? तो दोस्तों अभी हमने कुछ देर पहले पढ़ा था, आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने आधुनिक काल को गद्य काल कहा है और मैंने बताया भी था कि मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो आपको पता होना चाहिए। प्रश्न चालीस, इसके बाद हम बात करते हैं दोस्तों प्रश्न चालीस यानी कि आधुनिक काल के अन्य नाम क्या हैं। ठीक है, तो यानी कि यहाँ पूछ रहे हैं कि आधुनिक काल को और किस किस नामों से बुलाया जाता है, यानी कि पुकारा जाता है या कहा जाता है। ठीक है, आप कुछ भी कहें तो आप इसका उत्तर देंगे भारतेंदु युग या पुनर्जागरण काल। तो आधुनिक काल को भारतेंदु युग और पुनर्जागरण काल के नाम से भी जाना जाता है। प्रश्न इकतालीस, डॉक्टर त्रिभुवन ने अठारह सौ सत्तावन से उन्नीस सौ सैंतालीस तक की अवधि को क्या कहा है? तो दोस्तों जागरण काल कहा है। तो डॉक्टर त्रिभुवन ने अठारह सौ सत्तावन से लेकर जो उन्नीस सौ सैंतालीस तक का जो समय है उसे जागरण काल कहा है।
दोस्तों इसके बाद हमारा अगला प्रश्न है प्रश्न बयालीस। बयालीस यानी कि अभी हमने पढ़ा डॉक्टर त्रिभुवन वाला, तो सॉरी दोस्तों हम इसको रिपीट नहीं करेंगे, हम अगले प्रश्न पर जाएंगे। प्रश्न तैंतालीस, तो जॉर्ज ग्रियर्सन ने काल विभाजन में हिंदी साहित्य का प्रारंभ कब से माना है? तो दोस्तों इसका सही उत्तर है सात सौ विक्रम संवत से। देखिए दोस्तों यहाँ तक हमने पढ़ लिया Reetikaal को किस किस नाम से जाना गया। अब हम यहाँ देखेंगे कि जो काल विभाजन के जो शुरुआत हुई, काल विभाजन की कवियों के अलग अलग मत थे, किसी ने कभी से शुरुआत मानी है, किसी ने कुछ समय से मानी है। तो यहाँ पर हमने कोशिश की है कि कुछ महत्वपूर्ण लेखकों को उठाया है जो कि जिन्होंने पहली बार हिंदी के आधार पर नामकरण करने की कोशिश की या फिर ये माना कि हिंदी की वास्तव में शुरुआत कब से हुई। तो लगभग लगभग मैंने कुछ कुछ अनुमान लगाने की भी कोशिश की दोस्तों, कई किताबों में भी देखा, ठीक है। अगर यहाँ से मेरे अगर किसी भी प्रश्न में अगर किसी भी तरह की कोई कमी आए तो आप अगर सुधार सकते हो तो प्लीज़ सुधारने की कोशिश करें। बाकी मैंने पूरा ध्यान रखा है कि कम से कम मेरी गलतियां हों। तो दोस्तों मैं फिर से रिपीट कर रही हूँ, प्रश्न तैंतालीस, जॉर्ज ग्रियर्सन ने काल विभाजन में हिंदी साहित्य का प्रारंभ कब से माना है? तो सत्रह सौ विक्रम संवत से। प्रश्न चवालीस, डॉक्टर रामकुमार वर्मा ने काल विभाजन में हिंदी साहित्य का प्रारंभ कब से माना है? तो डॉक्टर रामकुमार वर्मा ने सत्रह सात सौ पचास विक्रम संवत से हिंदी साहित्य का प्रारंभ माना है। प्रश्न पैंतालीस, राहुल सांकृत्यायन ने काल विभाजन में हिंदी साहित्य का प्रारंभ कब से माना है? तो दोस्तों सात सौ उनहत्तर ईस्वी से। प्रश्न छियालीस, डॉक्टर नगेंद्र ने काल विभाजन में हिंदी साहित्य का प्रारंभ कब से माना है? तो दोस्तों नौ सौ तैंतीस ईस्वी ईस्वी से। तो डॉक्टर नगेंद्र ने हिंदी साहित्य का प्रारंभ नौ सौ तैंतीस ईस्वी से माना है। यहाँ पर दोस्तों काल विभाजन की बात पर आप ज़्यादा ध्यान नहीं देंगे इन प्रश्नों में, आपका ध्यान रहना चाहिए हिंदी साहित्य का प्रारंभ, ठीक है। तो डॉक्टर नगेंद्र ने हिंदी साहित्य का प्रारंभ नौ सौ तैंतीस ईस्वी से माना है। प्रश्न सैंतालीस, आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी ने काल विभाजन में हिंदी साहित्य का प्रारंभ कब से माना है? तो दोस्तों हजार विक्रम संवत से। हजारी प्रसाद द्विवेदी जी ने हजार या यूं कहें एक हजार विक्रम संवत से हिंदी साहित्य का प्रारंभ माना है।
दोस्तों, हमारा अगला प्रश्न है प्रश्न 48, आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने काल विभाजन में हिंदी साहित्य का प्रारंभ कब से माना है? तो दोस्तों 1050 विक्रम संवत से। हमने अभी पहले भी पढ़ा कि आचार्य शुक्ल ने 1050 विक्रम संवत से हिंदी साहित्य का प्रारंभ माना है। प्रश्न उनतालीस, सॉरी प्रश्न उनचास, डॉक्टर गणपति चंद्रगुप्त ने काल विभाजन में हिंदी साहित्य का प्रारंभ कब से माना है? तो दोस्तों ग्यारह सौ चौरासी ईस्वी से। वर्ण रत्नाकर इनकी एक मैथिली भाषा में पुस्तक आई थी, तो उसी के आधार पर गणपति चंद्रगुप्त ने गणपति चंद्रगुप्त ने काल विभाजन में हिंदी साहित्य का प्रारंभ ग्यारह सौ चौरासी ईस्वी से माना है। प्रश्न पचास, ज्योतिश्वर ठाकुर ने काल विभाजन में हिंदी साहित्य का प्रारंभ कब से माना है? तो दोस्तों चौदहवीं शताब्दी से, चौदहवीं शताब्दी से। दोस्तों यहाँ पर एक मिस्टेक हो गई है, जो मैंने अभी आपको पिछले प्रश्न में बताया कि उनचासवें प्रश्न में गणपति चंद्रगुप्त की पुस्तक वर्ण रत्नाकर आई है। तो दोस्तों ये इनकी किताब नहीं थी, ये अगले प्रश्न में जो ज्योतिश्वर ठाकुर हैं ये उनकी पुस्तक थी। ठीक है, तो यहाँ पर आप ध्यान रखेंगे कि सिर्फ आपको इतना देखना है कि प्रश्न उनचास में डॉक्टर गणपति चंद्र गुप्त ने ग्यारह सौ चौरासी ईस्वी का समय माना है हिंदी साहित्य के प्रारंभ का, और प्रश्न पचास में ज्योतिश्वर ठाकुर ने हिंदी साहित्य के प्रारंभ का चौदहवीं शताब्दी से प्रारंभ माना है। ठीक है, तो दोस्तों आज के वीडियो में कुछ मिस्टेक्स भी हुई हैं, और अगर से मेरी तरफ से अगर कुछ फैक्ट्स में भी मिस्टेक आई हो तो अगर आप सुधार सकते हैं तो प्लीज़ अपने कमेंट ज़रूर करें, और अगर मेरा वीडियो अच्छा लगा है तो इसे लाइक करें, इसे शेयर करें और सब्सक्राइब करें। धन्यवाद दोस्तों।